नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरी रेसिपी में। तो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बनाने वाले हैं मीठी मटरी, वो भी सूजी से। तो देखिएगा दोस्तों, ये जो मटरियाँ होती हैं ना, इनको हम एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं और ये हम मीठी वाली मटरी बनाने वाले हैं। तो चलिएगा, देखिएगा मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूजी ली है, लगभग 200 ग्राम, और हमें यहाँ पे लेना है गेहूँ का आटा। तो देखिएगा, गेहूँ का आटा आपको 50 ग्राम लेना है। आप कप का माप भी ले सकते हैं, आधा कप आपको यहाँ पे आटा ले लेना है। तो इसके बाद देखिएगा, यहाँ पे सफ़ेद वाले तिल लिए हैं, आप एक से दो चम्मच डाल सकते हैं, यानी कि एक चम्मच भी ऐड कर सकते हैं या दो चम्मच ऐड कीजिएगा। ये पाँच से छः इलायची देखिएगा, इसके मैंने जो दाने थे उनको कूट करके लिया है और अब इसमें थोड़ी जगह कर देते हैं क्योंकि हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे ऑयल इनको खस्ता बनाने के लिए। तो 30 से 35 एमएल तक आपको यहाँ पे ऑयल ले लेना है। छोटी चम्मच का माप आप ले रहे हैं तो छः से सात चम्मच आप आराम से ऑयल इसमें डाल सकते हैं। देखिएगा ऑयल अच्छे से इसमें आपको मिक्स करना है, यानी कि आटा और सूजी है ना, इसमें बहुत अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। जब ऐसे बनने लगे तो तब हम इसका एक डो यहाँ पर बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिएगा मैंने यहाँ पे दूध लिया है और इस दूध में मैंने दो चम्मच ऐड की यहाँ पे चीनी। ये आपको गर्म करना है, हल्के गुनगुने से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म होना चाहिए, इतना गर्म हो कि आपके हाथों में ना लगे। बस इसी से हम यहाँ पे डो तैयार करेंगे। तो देखिएगा पूरा दूध यहाँ पर नहीं लगेगा, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और ये हमें डो थोड़ा सा सख्त जैसा कि पराठों का होता है वैसा आपको लगा करके तैयार करना है, क्योंकि यह बाद में और भी ज़्यादा सख्त हो जाएगा, इसलिए ज़्यादा सख्त मत लगाइएगा। तो अच्छे से आपको इसको गूंद करके तैयार कर लेना है और जब यह तैयार हो जाएगा उसके बाद हम इसको रखेंगे रेस्ट पर। तो ये देखिएगा अभी यह ऐसा है पतला सा, तो हम इसको रेस्ट पर रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। तो पंद्रह मिनट के लिए यहाँ पर रेस्ट पर रख देते हैं। इतनी देर में सूजी फूल जाएगी और जो डो है वो भी सख्त हो जाएगा, क्योंकि मटरी बनाने के लिए सख्त डो हमें चाहिए होगा। तो देखिएगा पंद्रह मिनट के बाद हम यहाँ पे इसको चेक करेंगे। तो थोड़ा सा यहाँ पे एक टुकड़ा ले लेते हैं। ये देखिएगा छूने से ही पता चल रहा है पहले से ही है सख्त हो चुका है और ये देखिएगा हाथों पर बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। बहुत आसानी से आप इसको कोई भी शेप दे सकते हैं, लेकिन हमको इसे बेलना है तो इसलिए इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा आटा थोड़ा ज़्यादा है तो इसके दो हिस्से कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखिएगा आपको इसकी लोई नहीं बनानी है, बस इसको आपको एक जगह समेट लेना है इस तरीके से। और क्योंकि आटा थोड़ा सख्त है इसीलिए हमें इस पर सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही बेल सकते हैं। तो इसको जब हम बेलेंगे, थोड़ा मोटा आपको बेलना है और आप कोई बर्तन ले लीजिएगा, चाहे तो आप कटोरी या छोटा गिलास, जितनी बड़ी आप मट्टी की शेप रखना चाहते हैं उस हिसाब से लीजिएगा और इस तरीके से इस रोटी में से मटरियों को कट कर लेते हैं। इससे एक तो यह फ़ायदा होगा कि आपको बार बार लोई नहीं बनानी पड़ेगी बार बार नहीं बेलना पड़ेगा, एक ही बार में कई सारी मटरियाँ बनकर तैयार हो जाएँगी। तो देखिए, अगर आपको लगता है यहाँ पर कि ये मटरियाँ थोड़ी आटे में चिपकी हुई हैं तो चाकू की मदद से हटा दीजिएगा। और बाद में इसका जो एक्स्ट्रा वाला आटा है, इसको भी यहाँ से निकाल देते हैं। तो क्योंकि आटा जो था थोड़ा मोटा ही हमने यहाँ बेला है तो इसलिए आसानी से हट भी गई हैं। और ये देखिएगा, मटरियाँ बिल्कुल भी नहीं चिपक रही हैं यहाँ पे। इस तरीके से मटरियों को हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है और बहुत अच्छे से तैयार भी हो गई हैं। तो चलिएगा दोस्तों, अब हम इनको यहाँ पे कर लेते हैं फ्राई। तो देखिएगा, पास से दिखाती हूँ कितनी प्यारी लग रही हैं ये। तो ऑयल को आप पहले ही गैस पर रख दीजिएगा, लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जो ऑयल होगा ना, वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बहुत ही हल्का सा गर्म होना चाहिए। और गैस भी मीडियम फ्लेम पर रखनी है जब तक यह मटरी फ्राई होगी तब तक, क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम पर इनको फ्राई करेंगे तो अंदर से जो ये मटरी है वो कच्ची रह जाएँगी, यानी कि आटा आटा सा लगेगा देखने में। और अगर आप मीडियम फ्लेम पर इनको फ्राई कर रहे हैं तो अंदर तक बहुत अच्छे से बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होंगी। तो दोस्तों, जब तक यह है यहाँ पे फ्राई होती हैं, हम दूसरी वाली मटरियाँ तैयार कर लेंगे बेल कर। और आप याद रखिएगा, आप बीच बीच में भी उनको चला दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने सेम प्रोसेस से इनको तैयार कर लिया है। और देखिएगा, बीच में आप चाहें तो चाकू की मदद से इस तरीके से आप इसमें छेद भी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। वैसे हम मीडियम फ्लेम पर इनको फ्राई करेंगे तो ये फूलेंगी नहीं। तो जब तक हमने वो मटरियाँ बनाई थी तो देखिएगा ये यहाँ पे फ्राई हो गए, तैयार हो गई हैं। हल्का सा गोल्डन कलर आ जाना चाहिए इनके ऊपर। तो बस अब ये यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार हैं। और चलिए इनको निकाल लेते हैं हम बाहर। और हमने जो दूसरी वाली मटरियाँ बना करके तैयार की हुई थी उनको भी सेम प्रोसेस से आपको यहाँ पे फ्राई कर लेना है। दोस्तों, एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, जब आप इनमें चीनी ऐड करें तो ज़्यादा चीनी मत ऐड कीजिएगा, क्योंकि अगर चीनी ज़्यादा हो जाती है तो ये मटरियाँ टूटने लगती हैं। देखिएगा, इसमें एक मटरी जो टूटी है ये डिजाइन के ऊपर से हट गई है। तो देखिएगा यहाँ पर ये तैयार हैं बनकर, तो इनको बाहर निकाल लेते हैं। थोड़ा किनारे पर रोक कर निकालिएगा ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए।
तो बस दोस्तों, ये लीजिएगा यहाँ पे ये मीठी मटरी बनकर बिल्कुल तैयार हैं। आप इनको बनाइएगा, ये देखिएगा मैं आपको दिखाती हूँ कितनी खस्ता बन के तैयार हुई हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं दोस्तों। आप इनको एक महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली है और बच्चों की तो फेवरेट होने वाली है। बिल्कुल बिस्किट जैसा टेस्ट आता है इनको खाने में। और अगर घर पे मेहमान आ जाएं तो आप उनको भी ये सर्व कर सकते हैं। तो बस दोस्तों, इजी रेसिपी है। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तो तब तक।